स्वागत है दोस्तों आपका Geography with Vasim Ahmad channel में, और आज मैं आपके सामने बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो भौगोलिक विचार के अंतर्गत Neo-determinism नवनिश्चयवाद के बारे में आज हम अध्ययन करेंगे। इससे पहले हम निश्चयवाद, डिटरमाइनिज्म और पॉसिबलिज्म, संभववाद और अब निश्चयवाद, यहाँ से भी एक दो प्रश्न हर बार एग्जाम में आते हैं। UGC, TGT, PGT geography से संबंधित एग्जामों में यहाँ से प्रश्न जरूर आते हैं, आप इनको जरूर नोट करके लिख लें। तो आज हम पढ़ते समय ना वेस्ट करते हुए नवनिश्चयवाद देखते हैं। नवनिश्चयवाद को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? Neo-determinism, डिटरमाइनिज्म कहा जाता है नवनिश्चयवाद को। नवनिश्चयवाद की विचारधारा का जो जन्म है वो अमेरिका में हुआ। कहाँ हुआ? अमेरिका में हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में। और ग्रिफिन टेलर ने इस विचारधारा को जन्म दिया। ग्रिफिथ टेलर, आप इसको जरूर याद रखें, यहाँ से एग्जाम कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका। आगे बढ़ते हैं हम। इस विचारधारा को रुको और जाओ निश्चयवाद, रुको और जाओ निश्चयवाद अथवा वैज्ञानिक निश्चयवाद भी कहते हैं। नवनिश्चयवाद की जो विचारधारा है उसको रुको और जाओ निश्चयवाद और वैज्ञानिक निश्चयवाद भी, वैज्ञानिक निश्चयवाद भी कहते हैं। आगे पढ़ते हैं, आगे पढ़ते हैं हम। ओ एच के स्पेट ने इस, इस विचारधारा को, ओ एच के स्पेट ने इस विचारधारा को, मतलब नवनिश्चयवाद की विचारधारा को निकट संभववाद या प्रसंभववाद भी कहा है। तो इस विचारधारा को निकट संभववाद, प्रसंभववाद भी कहते हैं, ये स्पेट ने कहा। बहुत ही इंपॉर्टेंट कलेक्शन है आपके लिए, आप इसको लिख लें। जॉर्ज टैथम, टैथम ने इसे व्यवहारिक संभववाद कहा था या क्रियात्मक संभववाद भी कहा था। देखो कितने सारे नाम नवनिश्चयवाद के आ गए। क्रियात्मक संभववाद आ गया, व्यवहारिक संभववाद आ गया, निकट संभववाद आ गया और प्रसंभववाद भी, फिर वैज्ञानिक संभववाद भी, रुको और जाओ निश्चयवाद। कितने सारे नाम इसके हैं, एक जगह आप कलेक्शन करके लिख लें। टैथम ने इसे क्या कहा? व्यवहारिक संभववाद और क्रियात्मक संभववाद कहा। जॉर्ज टैथम ने कहा, एक कोटेशन इनकी, इनकी परिभाषा मान लो, पढ़ते हैं हम। प्रकृति ने सिर्फ सामान्य तथा प्रोग्राम निर्धारित किया है, बाकी पूरा, बाकी पूरा करना मनुष्य का काम है, जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। किसने कहा? टैथम ने कहा। ये टैथम महोदय ने कहा है। आगे लिख देखते हैं हम। टेलर महोदय ने कहा, प्रकृति की योजना से, प्रकृति, प्रकृति की योजना से समायोजन ही हो सकता है, प्रकृति की योजना से समायोजन ही हो सकता है, टेलर की कोटेशन है। आगे पढ़ते हैं।
मार्टिन ने इसे कारण एवं प्रभाव का परिणाम माना। मार्टिन महोदय ने इसे कारण और प्रभाव का परिणाम माना। रसेल स्मिथ ने कहा है, मनुष्य केवल पृथ्वी पर निवास ही नहीं करता नहीं करता, वर, वरन वह एक सृजनकर्ता सृजनकर्ता, भौगोलिक प्रतिनिधि तथा पृथ्वी को परिवर्तन करने वाला प्राणी भी है। दोबारा समझ लेते इसे, मनुष्य केवल पृथ्वी पर निवास ही नहीं करता, वरन वह वह सृजन करता है, भौगोलिक प्रतिनिधि प्रतिनिधि तथा पृथ्वी का परिवर्तन करने वाला प्राणी भी है। ये रसेल स्मिथ ने कहा। आगे पढ़ते हैं। टेलर महोदय ने कहा, ग्रिफिथ टेलर ने, जो इसके प्रतिपादक हैं, पृथ्वी को जीतना या स्वयं उसका दास बनने में भी अपेक्षा, प्रकृति को जीतना या स्वयं उसका दास बनने की अपेक्षा मनुष्य को प्रकृति के साथ सहयोग, प्रकृति के साथ सहयोग करने की सोचनी चाहिए। किसकी कोटेशन है? टेलर की। मतलब टेलर महोदय ने कहा, प्रकृति को जीतना या स्वयं उसके दास बनने की अपेक्षा मनुष्य को प्रकृति के साथ सहयोग की करने की सोचनी चाहिए। ये आप समझ होंगे। ये जो नवनिश्चयवादी विचारधारा है, इसका मेन मेन थीम यही है, मुख्य थीम यही है कि मनुष्य और प्रकृति दोनों ही महत्वपूर्ण हैं, इसलिए हमें दोनों आपस में सहयोग करके कार्य करना चाहिए। आगे पढ़ते हैं। टैथम ने नवनिश्चयवाद को क्रियात्मक संभववाद का नाम दिया। टैथम महोदय ने, अभी पीछे भी पढ़ा था हमने ये पॉइंट, यहाँ आ गया दोबारा। टैथम ने नवनिश्चयवाद को क्रियात्मक संभववाद का नाम दिया। इस विचारधारा में मानवीय छाट का महत्व रहता है। याद रखना, ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया। इस विचारधारा में मानवीय छाट का महत्व रहता है। आगे पढ़ते हैं। नवनिश्चयवाद से आशय, यहाँ पर नवनिश्चयवाद को और समझ लेते हैं, Neo-determinism को। नवनिश्चयवाद से आशय यह है कि नवनि नवनिश्चयवाद से आशय यह है कि न तो प्रकृति ही मनुष्यों को पूरी तरह नियंत्रित करती है और न और न मानव ही पूरी तरह प्रकृति पर विजय प्राप्त करने में समर्थ है। मतलब दोनों में बैलेंस बनाया गया आपस में, ना तो प्रकृति ही मनुष्य को पूरी तरह नियंत्रित करती है और ना ही मानव ही पूरी तरह प्रकृति पर विजय प्राप्त करने में समर्थ है। मतलब दोनों का सहयोग होगा जब भी हम कार्य कर सकते हैं। आगे इसी के यही कोटेशन है, मानव तथा प्रकृति के बीच सहसंबंध उनके द्वारा किए जाने वाले समायोजन के द्वारा ही नियंत्रित निश्चित होता है। मानव तथा प्रकृति के बीच सहसंबंध जो आपस में संबंध होता है, उनके द्वारा किए जाने वाले समायोजन के द्वारा ही निश्चित होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण कोटेशन है जो आप समझ सकते हैं। वास्तव में न तो प्रकृति ही मनुष्य को पूरी तरह नियंत्रित करती है और ना ही मानव प्रकृति का विजेता है। दोनों एक दूसरे से क्रियात्मक संबंध है, दोनों में आपस में क्रियात्मक संबंध है। अर्थात ना तो प्रकृति ही पूरी तरह मनुष्य को नियंत्रित करती है और ना ही मनुष्य ही प्रकृति को पूरी तरह नियंत्रित करता है, ना उसका विजेता है वो। दोनों एक दूसरे में, दोनों में प्रकृति में भी और मनुष्य में क्रियात्मक संभव, क्रियात्मक संबंध पाया जाता है। तो यही नवनिश्चयवाद है। नवनिश्चयवाद की मुख्य थीम यही है, दोनों ही सर्वोपरि हैं, दोनों में क्रियात्मक संभव है, क्रियात्मक संबंध पाया जाता है। आगे कोटेशन है, मानव प्रकृति के लिए आवश्यक है, ये भी जरूरी है, मानव उन सॉरी मानव उन्नति के लिए आवश्यक है कि वह कि मनुष्य प्रकृति का सहयोग प्राप्त करे। यही नवनिश्चयवाद है। समझ गए होंगे आप इस लाइन में कि मानव उन्नति के लिए आवश्यक है। अगर जो मानव अपनी उन्नति करना चाहता है, अपने ज्ञान को प्राप्त करना चाहता है, अपनी नई खोज करना चाहता है, तो मनुष्य का, मनुष्य को, मनुष्य प्रकृति का सहयोग प्राप्त करे। यही नहीं निश्चयवाद है। अगर जो मनुष्य प्रकृति का सहयोग प्राप्त नहीं वो करेगा तो वो कोई भी खोज या नई रिसर्च कर नहीं सकता। इसलिए मानव और प्रकृति दोनों में आपसी क्रियात्मक संबंध है। बिना दोनों एक गाड़ी के दो पहिए हैं, एक गाड़ी के दो पहिए हैं, एक पहिया फिसल जाएगा तो वो उन्नति नहीं कर सकता। इसलिए प्रकृति और मानव दोनों आपस में क्रियात्मक संबंध बनाएंगे, सहयोग बनाएंगे। यही निश्चयवाद है, नव निश्चयवाद है। इसी को ही निकट प्रसंभववाद के नाम से जाना जाता या क्रियात्मक संभववाद के बारे के नाम से जाना जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए जो मैंने बनाया नवनिश्चयवाद का, Neo-determinism का, UGC NET के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एग्जाम में हर बार प्रश्न पूछे जाते हैं और मैं पूरी तरह पूरे वीडियो Geographical Thoughts के एक, एक, एक स्टूडेंट का मेरे पर, अ, कमेंट्स आया था कि आप हमबोल्ट के लिए एक वीडियो बनाएं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा हमबोल्ट के लिए भी सारे भूगोल वेत्ताओं के बारे में मैं वीडियो बना चुका हूँ। वो वीडियो जर्मन भूगोल वेत्ताओं का जो पहला वीडियो है, मेरी प्ले लिस्ट में जब जाएंगे, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, उसमें जब जाएंगे तो आप भौगोलिक थॉट के नाम से डिस्क्रिप्शन पर लिंक पर जब क्लिक करेंगे तो पूरे सारे वीडियो थॉट के आ जाएंगे। तो जो सबसे पहला वीडियो मैंने जर्मन भूगोल वेत्ताओं का, वेत्ताओं का बनाया है, उसमें कांट और हमबोल्ट के बारे में मैंने विस्तार से चर्चा की है। आप सारे वीडियो वहाँ जाकर थॉट के देख सकते हैं, कोई भी वीडियो मिस नहीं है।
और प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और किसी को नोट्स अगर जो चाहिए, नोट्स मेरे पर हैं और वो नोट्स मैं इस पीडीएफ में कन्वर्ट नहीं कर पा रहा हूँ। आप मुझ व्हाट्सअप नंबर में डिस्क्रिप्शन लिंक में दे रहा हूँ, आप मुझसे सहयोग प्राप्त कर सकते हैं। और प्रैक्टिकल के लिए भी कई बच्चों की मेरे पर कमेंट्स आए कि आप प्रैक्टिकल Geography को पढ़ाइए, तो प्रैक्टिकल Geography मैं अभी स्टार्ट करने वाला हूँ, जल्दी प्रैक्टिकल ही Geography अब शुरू होगा। इससे पहले मैं, मैं चाह रहा हूँ कि इससे पहले मैं ये चाह रहा था कि Geographical Thought और ये भौगोलिक विचार, निश्चयवाद, नवनिश्चयवाद से संबंधित एक कलेक्शन क्वेश्चनों का मैं आपके सामने लेकर आऊँ, टिक मार्क क्वेश्चन, बहुविकल्पीय प्रश्न, जिससे कि आपकी थोड़ी प्रैक्टिस Geographical Thought में हो जाए। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।